साइन्स, फन और मशीन्स की एक अद्बुत दुनिया में आपका स्वागत है। लैंड पैक लैंड पैक जमीन में सुधार करने वाली दुनिया भर की कमपनी इसमें से एक अनुभवी कमपनी है। ये गाड़ी चलते चलते जमीन पर त्रिकोणी अंदाज में वजन डालती है जिससे शहरी अलाकों की जमीन की सतय बहतर लेवल हो जाती है। साथ-साथ इस मशीन से जमीन की लोड बरदाश्ट करने की शमता भी बढ़ जाती है। वाके लैंड पैक से आपका वक्त और पैसा दोनों की बचत हो जाती है। और बात की जाये तो इस गाड़ी द्वारा फास्ट ट्रैक और जमीन की मेंटेनस के काम में बहुत अच्छी तरह जा सकते हैं। XXL Slurry Mixer XXL Slurry Mixer को Holzel Company ने बनाया है और इस मशीन में गारे को मिक्स करने का एक आईडियल और इफेक्टिव उपाए है। XXL Slurry Mixer बड़े कंटेनर में मेटीरिल को बराबर एक दूसरे में मिक्स करता जाता है। इससे माइक्रो और्गनिजम्स भी भोजन को उप्योग कर पाते हैं, जो के हाई गैस बनाने के लिए पहली बुनियादी शर्थ होती है। XXL Slurry Mixer काम करते हुए मिक्सिंग करने के लिए अपने पाउरफुल आम को इस्तिमाल करता है, जिसकी पहुंच 37 मीटर तक होती है। और इसके काम करने का एरिया 370 डिग्रीज होता है, जिससे ये मुश्किल हालात में भी धेर सारे मेटीरियल को मिक्स करने का काम कर सकता है। अपने काम के लिहाज से ये मशीन जगे की बहुत बचत करती है, और जब ट्रेंड लोग इसे यूज़ करते हैं, तो ये और भी सुरक्षित मशीन हो जाती है। मिलवाओ की M18 Fuel मार्किट में मौजूद एक शानदा टूल है। इसके छोटे साइज को देखने से लगता है कि इसमें और डिवाइसिस के मुकाबले में पावर और काम की ख्षमता कम होगी। लेकिन बनाने वालों ने इसके पावर को दिखाने के लिए एक टेस्ट भी तयार किया है। इसके लिए उन्होंने एक मेकैनिकल चर्खी को रसी द्वारा गाड़ी खीचने के लिए फिट किया। और हैरत की बात की अपने छोटे साइज के बावजूद इस मशीन ने एक भारी गाड़ी को केवल मेकैनिकल चर्खी को घुमा कर ही खीच लिया। इस टेस्ट ने ये सावित किया कि M18 फ्यूल जैसा टूल अपने हाइट टॉर्क के कारण आसानी के साथ टनों के वजन को हैंडल कर सकता है। फॉलकर्क वील फॉलकर्क वील ग्लासगो शहर के करीब दुनिया का पहला घुमने वाला पहिया है जो कश्तियों को उठाने के लिए इस्तिमाल होता है। इसकी बनावट ऐसी है कि दोनों तरफ ये 24 मीटर तक उपर उठ जाता है और पानी के साथ जुडने के लिए 11 मीटर और पूरे करता है। इंजीनीरिंग का ये शाकार 24 में 2002 को लॉंच हुआ था और एक साल के बाद ही इसे दुनिया के सबसे ओरिजिनल डिजाइन का नाम दिया गया था। इसका बोट लिफ्ट का डायमेटर 35 मीटर है। इसकी पूरी बनावट के बीचों बीच एक एकसिस होता है और दो किनारे के सिरे होते हैं जो दिखने में कुलाडी जैसे लगते हैं। फॉलकर्क वील अपने गिर्द 180 डिग्री जितना घूम सकता है। फिर ऐसा करने पर ये अपने दोनों सिरो पर पानी को थामे रखते हैं। इन में हर एक का वजन 500 टन होता है। और इन सिरो में ही कश्तियां ठहरती हैं। फॉलकर्क वील बहुत बुद्धी से आरकमेडीज के नियम का प्रदर्शन करते दिखाई देता है। इस तरह कि ये अपने दोनों सिरो पर वजन को बराबर बैलेंस रखता है ताकि घुमाने के लिए कम पावर लगे। रैक जर्मिनी के वाटर टैंक ट्रक्स को बनाए हुए एक दशक से भी ज्यादा हो चुका है। और ये हर तरह के मुश्किल हालात में काम करने वाला हेवी ड्यूटी वाटर टैंक ट्रक है। ये सारे ट्रक्स कस्टम बिल्ट हैं जिनकी रेंज 3,000 लीटर से 30,000 लीटर है और इसके सेमी ट्रेलर की रेंज 60,000 लीटर है। इन टैंक्स की बॉडिज को पूरी तरह जर्मनी में बनाया और वेल्ड किया गया है। रैक जर्मनी के वाटर ट्रैंक ट्रक्स के साथ लैस होने वाली चीजों में खुद से सक करने वाले पानी के पंप्स, पाइप उठाने के लिए कैरियर, एक सीड़ी और नॉजल्स एजस्ट होने वाले स्प्रे बार्शा मिल हैं। पानी भैकने के लिए हैंडल को आगे या पीछे जैसे चाहें फिट कर सकते हैं, जबकि हाई प्रेशर वाले नॉजल्स रोड साफ करने के लिए आगे भी लगाया जा सकते हैं, ताकि रोड और बहतर तोर पर साफ हो सकें। पॉंसेलेट वाटर वील पॉंसेलेट वाटर वील शोर वाले और परियावरेंड में गंदगी फैलाने वाले डीजल पावर जनेरेटर्स के मुकाबले का एक भैतर विकल्प है। ये वाटर वील टेकनॉलेजी हमें ग्रीन पावर की तरफ बढ़ने में मदद दे सकती है। जो प्रैक्टिकली आज के महौल के लिए एक प्राक्रितिक ज़रूरत है। पॉंसेलेट वाटर वील डायमीटर में तकरीबन 3 मीटर है और 1 मीटर चौड़ा है। और बैल्ट द्वारा जुड़े हुए इसकी स्पीड 5 to 1 बनती है। और इसके जनरेटर 50 RPM का मैक्सिमम पावर बनाते हैं। इस सिस्टम को कुछ ज्यादा मेंटेनेस भी नहीं चाहिए होती। Windy 491RE कोने कोने की सफाई करने के लिए एक वैक्यूम क्लीनर है। इसको बनाने वाली एक फ्रेंच कमपनी रबाव है। Windy सफाई के लिए हवा को इस प्रकार इस्तिमाल करती है कि जिसके तरीके में नयापन भी है और कम खर्च भी। Windy एक All-Rounder Blower है जो आपके ट्रक से अटैच हो जाता है। ये मशीन कम्यूनिटीज, कॉंट्रैक्टर्स और गार्णिंग वगेरा जैसे काम करने वालों में खासी मशूर है। इसके हाइड्रॉलिक लिफ्टिंग सिस्टम के कारण इसे इस्तिमाल करना आसान है। और इस मशीन को चलने का पावर इसके Thermal Caller 14 HP Engine से मिलता है। विन्डी मशीन वजन में 300 किलो से कम है। इसमें 6 हटाए जा सकने वाले ब्लेड्स भी हैं। साथ में 3 साल की वारंटी भी। और रेगुलर यूज करते रहें तब ये से किसी मेंटेनेंस की जरूरत नहीं परती। बोरगी ऐसी कई कमपनीज जो ब्रश वगेरा की प्रोडक्शन के लिए मैनुफेक्चरिंग करती हैं। इनकी भीड में इटली की कमपनी बशेरी बोरगी ग्रूप सबसे आगे है। ये कमपनी 50 से भी ज्यादा मॉडल बनाती है। और सारे डिजाइन इंडस्ट्री वाइस तेजी और फुर्ती के साथ बनते और काम करते हैं। जैसे ये वाली मशीन तेजी के साथ खास मात्रा में ब्रशिस को सुराखों में लगाती जाती है। जबकि ये हैप्टर मॉडल खास तोर पर बनाये गया है ताकि ये प्रती मिनट ब्रशिस के हजार से भी ज्यादा बंडल्स बना सके। और इस मॉडल द्वारा एक मिनट में 35 ब्रश बन जाते हैं। ये वाला मॉडल जूपिटर कहलाता है, जिसे सिलेंडर या रेक्टैंगल शकल में ब्रशिस बनाने के लिए डिजाइन किया गया है। और इसमें भी पहले के जैसी सारी खूबिया हैं, बल्कि ये गड़्धा करके उनको भरता भी जाता है। आखिर में आर्केमिडीज एक ऐसा मॉडल है जो हर प्रकार के ब्रशिस बनाने के लिए फिट रहता है। तो दोस्तों यहां दुनिया भर से आठ सबसे ज्यादा पाउरफुल मशीन की लिस्ट समाप थुई। आपके ख्याल में कौन सी मशीन सबसे ज्यादा कारगर है? हमें नीचे कॉमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल नोटिफिकेशन आइकन पर भी क्लिक करें ताकि आने वाली वीडियोज मिस ना हो जाएं। मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में। टेक केर।